Hello everyone, दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और आपने अपनी प्रिपरेशन जून 2024 एग्जामिनेशन के लिए स्टार्ट कर दी होगी। हर एक स्टूडेंट का सपना होता है कि जेआरएफ को क्रैक करें, कितना स्कोर करें जिससे जेआरएफ क्लियर हो जाए। हर स्टूडेंट का सपना होता है कि मुझे जेआरएफ तक पहुंचना है। पिछले एग्जामिनेशन में मैं 10 नंबर से रह गया, 2 नंबर क्वेश्चंस नहीं कर पाया, 3 क्वेश्चंस गलत हो गए और मेरे जेआरएफ का सपना रुक गया। स्टूडेंट्स को पता नहीं होता है कि हमें कितना टारगेट डिसाइड करना है। जब तक हमारा गोल डिसाइड नहीं होगा, हमारा टारगेट डिसाइड नहीं होगा, हमें कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, राइट अटेम्प्ट करने हैं और कितने एक्यूरेट अटेम्प्ट करने हैं, तब तक हम एक सही डिसीजन के पास नहीं पहुंच पाएंगे। एक सही रणनीति क्या होती है कि इतना तो हमें करना ही करना है, इतना तो हमें मंजिल पाने के लिए इतना अटेम्प्ट करना ही होगा। तो ये सारा डेटा जो है मैंने दो साइकिल को देखते हुए अट-, लिखा हुआ है, लेकिन ये एग्जैक्ट डेटा जो है वो दिसंबर 2023 में जेआरएफ का जो कट ऑफ होता है, मैंने वही कट ऑफ मेंशन किया है। जेआरएफ मतलब असिस्टेंट प्रोफेसर एंड जेआरएफ दोनों का होता है। अगर आपको ओनली असिस्टेंट प्रोफेसर का कट ऑफ देखना है तो आप इसमें से अपने, अ, कम से कम 15 नंबर कम कर सकते हैं। अलग-अलग स-, यू-, क्या कहते हैं सब्जेक्ट्स का अलग-अलग होता है, लेकिन अप्रोक्सीमेटली आप 10 से 20 नंबर को भी कम कर लेंगे तो you will get the right, uh, cut off of the assistant professor. और कहीं कहीं 30-30 नंबर का भी गैप है। और ये जो नंबर्स लिखे हैं ये यूआर कैटेगरी के लिखे हैं, मैं एक बार यहाँ मेंशन कर देता हूँ। जो मैंने कट ऑफ दिखाया है ये जन-, अ, जेआरएफ का है, दिसंबर 2023 एग्जामिनेशन का है। जून का भी, जून अगर 2023 का की बात करेंगे वो भी ऑलमोस्ट क्या है 5-10 नंबर के इर्द गिर्द, 5-7 नंबर के इर्द गिर्द है। किसी किसी का तो ऑलमोस्ट सेम है, ठीक है, 5 से 10 नंबर का फर्क पड़ेगा। और ये जो मैंने कट ऑफ रिप्रेजेंट किया है वो यूआर यानी जनरल कैटेगरी का है। अगर आप ओबीसी कैटेगरी के तो अपने 10 से 12 नंबर को कम कर लेंगे। अगर आप शेड्यूल कास्ट ट्राइब के हैं तो अपने इसमें 20 मार्क्स का डिफरेंस को क्रिएट करके आप अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि रणनीति कैसे बनानी है, राइट। लेकिन हमें मेनली टारगेट यही रखना है। अगर आप देख पा रहे होंगे जितने भी एग्जामिनेशन आपके सामने लिखे, economics, political science, history, commerce, education, home science, management, Hindi, English, geography and computer science, इन सभी के ऑलमोस्ट जो कट ऑफ है 200 और 200 से ज्यादा है। कुछ कट ऑफ जो है 200 से बिलो है, लेकिन वो 200 के करीब है। अगर मैं और एग्जामिनेशन की बात करूं, फिलोसफी की बात करूंगा तो 224 का कट ऑफ है, साइकोलॉजी 216 है, sociology 210, anthropology 200, social work 202, defence and strategy studies 2222 यानी 222, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन 210, पॉपुलेशन स्टडी 208, म्यूजिक 234, संस्कृत 196, physical education 184, labour and welfare 216, law का 200 and library and science, library and information science का 188, इन्वायरमेंटल स्टडी का 174। ये जो कट ऑफ मैंने आपके सामने रिप्रेजेंट किया ये जनरल कैटेगरी का JRF का कट ऑफ है, जिसके अंदर JRF प्लस असिस्टेंट प्रोफेसर दोनों होते हैं। तो अब इतने स्कोर का जो कट ऑफ होता है, ये ऑलमोस्ट कट ऑफ यही रहता है, 10-15 नंबर का आगे पीछे का फर्क पड़ता है हर साइकिल में, डिपेंड करता है कंपटीशन पर, लेवल ऑफ डिफिकल्टी एग्जामिनेशन पर। एस्पिरेंट्स की संख्या बढ़ रही है तो कट ऑफ भी बढ़ रहा है, क्योंकि नंबर ऑफ एस्पिरेंट्स बढ़ते जा रहे हैं, क्योंकि जिन्होंने इस बार एग्जामिनेशन दिया, नेट क्वालिफाई किया, अब वो जून 24 में एग्जाम देंगे तो ऑलरेडी वो प्रिपेयर्ड स्टूडेंट है, तो वो हाई कट ऑफ पर तो खेल जाएँगे, राइट, वो अगर अच्छा प्रिपेयर करते हैं तो। तो अब हम कैसे इस JRF में कितने नंबर का Safe Score करें, Paper 1 में कितना स्कोर करें, Paper 2 में कितना स्कोर करें, उस स्ट्रेटेजी पे बात करेंगे, राइट। आइए, अगर मैं इन कट ऑफ को एनालिसिस करता हूं तो हमें पता है कि जो UGC NET का एग्जामिनेशन होता है my dear student, वो दो पेपर को मिलाकर है, Paper 1 और Paper 2, जहां पर 50 क्वेश्चन हमको देखने को मिलते हैं Paper 1 में और 100 क्वेश्चन देखने को मिलते हैं Paper 2 में, और एक क्वेश्चन जो है वो 2 नंबर का है। आपने देखा जो कट ऑफ है JRF का वो 200 प्लस है ऑलमोस्ट एग्जामिनेशन का, ऑलमोस्ट सब्जेक्ट का। अगर आप और भी सब्जेक्ट की बात करेंगे जो मैंने यहाँ पे लैंग्वेज के नहीं लिखे हुए, वो भी ऑलमोस्ट 200 के आसपास ही है JRF का, ठीक है। अगर आपको मिनिमम कितना स्कोर करना है, पहले मैं मिनिमम की बात करता हूं कि मिनिमम इतना तो लाना ही पड़ेगा आपको। देखो भाई, मिनिमम आपको यहां पर Paper 2 में 60 क्वेश्चन तो ठीक करने ही पड़ेंगे। अगर आप 60 क्वेश्चन से कम करते हो तो you will lose the JRF position. 60 question तो आपको ठीक करने पड़ेंगे JRF को क्रैक करने के लिए, 60 क्वेश्चन तो ठीक करने पड़ेंगे। 60 आप कहीं पर भी देख लीजिएगा 60, ये तो Paper 2 का स्कोर 60 मिनिमम क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना पड़ेगा। अगर आप यहां पर 60 करते हैं तो यहां पर आपको 35 से 40 क्वेश्चन ठीक करने पड़ेंगे। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कहां पर मेहनत ज्यादा करते हैं। अगर आप यहां पर 60 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करते हैं तो यहां पर आप 40 क्वेश्चंस को मानकर चलिए, 60 क्वेश्चंस वहां पर अटेम्प्ट करते हैं तो 40 क्वेश्चन यहां पर, तो 100 क्वेश्चंस बनते हैं, जिस हिसाब से आपका स्कोर बनता है 200 मार्क्स का, 200 मार्क्स का स्कोर बनता है। लेकिन 200 मार्क्स क्या है, किस बहुत सारे एग्जामिनेशन के सब्जेक्ट के लिए सेफ नहीं है। अगर आप होम साइंस की बात करेंगे आपको 2 क्वेश्चन और चाहिए, इंग्लिश की बात करेंगे, है ना, अगर आप एजुकेशन की बात करेंगे, आप अगर हिस्ट्री की बात करेंगे, पोल साइंस की बात करेंगे तो नहीं है, लेकिन और जगह तो फिट हो रहा है। यानी ये मिनिमम स्कोर तो आपको करना ही पड़ेगा, 60 प्लस 40। हाँ, अगर आपका Paper 2 अच्छा, अभी मैं मिनिमम की ही बात कर रहा हूं, अगर आपका Paper 2 अच्छा है तो आप 65 क्वेश्चंस कर लेंगे, तब भी आपको 35 क्वेश्चन यहां पर आपको मिनिमम ठीक करने पड़ेंगे।
करने पड़ेंगे कि नहीं पड़ेंगे, तब आप जाकर 100 क्वेश्चन का स्कोर 200 का कर पाएंगे। अब आते हैं, अगर मैं आपको एक सही सजेशन दूं किस तरह से प्रिपेयर करें अपने पेपर 1 को, और पेपर 2 आप जिन भी फैकल्टी से पढ़ रहे हैं वो आपको बहुत अच्छा पढ़ा रहे हैं और आप बहुत अच्छा स्कोर कर पाएंगे। तो मेरी आपसे एक बहुत ही बेस्ट सलाह रहेगी, अगर आप चाहते हैं कि सर मेरा जेआरएफ हो जाए, एक बोलते हैं सटीक स्कोर क्या होना चाहिए, सटीक रणनीति। तो देखो भाई पेपर 1 क्या है, इजी होता है। ऐसा नहीं कि मैं बोल रहा हूं कि इजी होता तो इजी है, इजी है। 10 यूनिट है उसमें आप किसी भी यूनिट को स्किप भी कर सकते हैं आप, लेकिन यूनिट को स्किप करने का मतलब है आप रिस्क ले सकते हैं। लेकिन जब आप किसी यूनिट को स्किप करेंगे तो बाकी यूनिट्स आपकी बहुत स्ट्रांग होनी चाहिए। तो पेपर 1 में यूनिट स्टिक, यूनिट को स्किप करना बहुत रिस्की है, लेकिन पेपर 2 में तो आप स्किप कर सकते हैं, राइट। तो ये डिपेंड करता है कि आपको उस एग्जामिनेशन में उस सब्जेक्ट में कमांड कैसी है। मैं स्किप करने वाली बात को अभी रिपीट करता हूं सटीक। अगर बेटा आप पेपर 1 में 40 क्वेश्चन का एक स्कोर करते हैं, 40 क्वेश्चन का स्कोर करता है पेपर 1 में, पेपर 1 में अगर आप 40 क्वेश्चंस करते हैं my dear, और यहां पर 65 क्वेश्चन करते हैं, 65 टू 70 क्वेश्चन, ठीक है, पेपर 1 में 40 क्वेश्चन और 65 टू 70 क्वेश्चन आप किसी भी सब्जेक्ट से होंगे, आपका जेआरएफ नहीं रुक सकता किसी भी सब्जेक्ट से। अगर आप इन स्कोर को ऐड करके देखते हैं तो आपके पास 110 नंबर तक पहुंच रहे हैं, जो कि 220 नंबर आ रहे हैं। अब आप 220 नंबर पर देख सकते हैं, अगर आप इन एग्जामिनेशन से हैं तो कहीं पर भी 220 नंबर पर आपका कट ऑफ जेआरएफ का नहीं रुकने वाला है। 220 नंबर पर, और आप रिस्क जोन से बाहर हो जाएंगे, आप एक सिलेक्शन वाले एक क्वालिफाइंग जोन में आ जाएंगे, राइट। अब आप कुछ यूनिट्स को देख पा रहे होंगे जहां पर स्कोर 220 से ज्यादा है, 220 से ज्यादा है, कहीं पर आप देख पा रहे होंगे 224, अ, 220 से ज्यादा है। उस दरमियान आपको क्या करना पड़ेगा, 220 से ज्यादा स्कोर को आपको क्रैक करने के लिए आपको कुछ और नहीं करना पड़ेगा, सिर्फ और सिर्फ एकमात्र ही सहारा है, इस पेपर 1 के स्कोर को 45 क्वेश्चन के पास लेकर आना पड़ेगा। आपने देखा किसी भी सब्जेक्ट से क्यों ना हो, आप 83 सब्जेक्ट से क्यों ना भी एग्जाम में कोई भी सब्जेक्ट से एग्जाम दे रहे होंगे, लेकिन आपको अगर जेआरएफ तक पहुंचना है तो विदाउट पेपर 1, और पेपर 1 नहीं, पेपर 1 में एक अच्छा स्कोर, एक गुड स्कोर, एक बेस्ट स्कोर के बिना आप जेआरएफ नहीं क्वालिफाई कर पा रहे। तो only the paper 1 can achieve, can help you to crack your examination in June 2024। अब पेपर 1 में क्या वाकई सर 45-40 क्वेश्चंस ठीक करे जा सकते हैं? एक मिनट में मैं आपको ये बतलाता हूं।
बिल्कुल प्रूफ के साथ बात करूँगा पेपर वन में सर वो कौन से यूनिट है जिसमें कम पढ़ाई करके थोड़ी प्रैक्टिस को बढ़ा ले तो हम अपने स्कोर को बूस्ट कर सकते हैं। आइए अगर मैं आपसे मैथ की बात करूँ तो लिमिटेड टॉपिक्स है, 12 टॉपिक। रीजनिंग की बात करूँ सर जी तो रीजनिंग में क्या है दोस्तों, 4 टॉपिक्स, 4 से 5 टॉपिक। डीआई में केवल एक ही टॉपिक है जिसका नाम है टेबल चार्ट, ठीक है। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पढ़ते ही सॉल्व होता है, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए इसमें, ठीक है। लॉजिकल रीजनिंग में 3 से 4 इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, आप उनको कवर कर लेंगे तो लॉजिकल रीजनिंग के सारे क्वेश्चन ठीक कर ले जाएँगे। आईसीटी की बात करें, आईसीटी में आप मैक्सिमम 5 टॉपिक पढ़कर आप अपना बेस्ट स्कोर कर सकते हैं, बेस्ट नहीं 100% स्कोर कर सकते हैं 5 टॉपिक। सर कितना स्कोर है? आप अब मैथ और रीजनिंग की बात करेंगे, आज, आज के टाइम पे 8 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। डीआई में 5 क्वेश्चन, आरसी में 5 क्वेश्चन फिक्स है, एलआर के 5 क्वेश्चन और आईसीटी के क्वेश्चंस बढ़ गए हैं, अराउंड टू 7 क्वेश्चन हर एक शिफ्ट में पूछे गए हैं। अगर मैं इनको कैलकुलेट करूँ, ऐसा नहीं कि मैं ऐसे कुछ भी बता रहा हूँ, आप अपनी शिफ्ट को देख सकते हैं कि मैथ और रीजनिंग के कितने क्वेश्चंस आए हैं। 8 प्लस 7 15, 5 20, 5 25 और 5 30, ये 30 क्वेश्चंस आपके होते हैं। कितने हो गए? 30 क्वेश्चंस हो गए। इनके बाद आपके पास कुछ यूनिट्स बाकी हैं। कौन कौन सी बाकी है? आपका people development environment, research aptitude, teaching aptitude और आपका कम्युनिकेशन एंड हायर एजुकेशन। इनको मिलाकर अगर आप यहाँ से इन 5 यूनिट से जो कि 20 से 25 क्वेश्चन के बीच में पूछे जाएँगे, अगर आप इन यूनिट से अपने 10 क्वेश्चन से 12 या 15 क्वेश्चन तक स्कोर करते हैं तो पेपर 1 में आपका 40 से 45 क्वेश्चन का स्कोर होगा, जो कि 90 क्वेश्चन तक ही आप पहुँच जाएँगे, 90 नंबर तक पहुँच जाएँगे। अगर पेपर 1 में 90 नंबर लाते हैं तो Paper 2 में अगर आपने 60 क्वेश्चन भी कर दिया तो 60 और प्लस 40 200 हो गए, 60 प्लस 45 105, 210 नंबर हो गए। और अगर आपने वहाँ पे 65 क्वेश्चन सॉल्व किए तो आपके 220 का स्कोर होगा। अगर वहाँ पर आपने 70 या 66 का स्कोर किया तो आपके 224 का स्कोर हो, जो सबसे हाईएस्ट स्कोर है जेआरएफ एग्जामिनेशन का, जेआरएफ को, जेआरएफ के कट ऑफ का। तो आपको टारगेट क्या करना है, पेपर 1 को इतनी मजबूती से पकड़ना है कि यहाँ पर आप 40 से 45 क्वेश्चंस ठीक कर पाए। वो यूनिट्स बताएँ कि इन यूनिट्स की हेल्प से आप क्वेश्चन को स्कोर कर सकते हैं। ये न्यूमेरिकल यूनिट्स हैं, इनको छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट्स हैं, बस इन पे प्रैक्टिस करनी है, revision, practice, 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 only practice. यहाँ पर क्या करना है, आपको थ्योरी पढ़नी है, ये भी इंपॉर्टेंट पार्ट्स है, यहाँ से भी स्कोर आता है। अगर आपकी इन यूनिट्स पे कमांड है तो वेल एंड गुड, आप इन पर काम कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सिलेबस बड़ा हो जाता है, थ्योरेटिकल पार्ट्स होती है। न्यूमेरिकल में क्या होता है कि आपने 5 साल आर्ट्स एंड कॉमर्स बैकग्राउंड से पढ़ा है, थ्योरी थ्योरी पढ़ रहे हैं, तो आप हो सकता है आपके न्यूमेरिकल में इंटरेस्ट क्रिएट हो जाए, तो आप यहाँ से स्कोर बूस्ट कर सकते हैं। अगर आपका थ्योरेटिकल पार्ट मजबूत है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। तो ये तरीका है। सर ये कैसे स्कोर अचीव कर पाएँगे? आपने तो इजीली कह दिया 45 क्वेश्चन ठीक कर लो।
मेरा एक Paper 1 का बैच आ रहा है Unacademy 2024 में, इसके थ्रू आप अपने सपने को पूरा कर सकते हैं। 50 में 45 से ज्यादा क्वेश्चंस करेक्ट कर सकते हैं, 46 47 तक करेक्ट कर सकते हैं। Even you can, uh, solve it 50 out of 50 questions. Just attempt this course. और कोर्स की आपने अगर हमारी सारी क्लासेस अटेम्प्ट कर ली, you will definitely crack your examination. चार फैकल्टीज मिलकर आपको Paper 1 में कंप्लीट कोर्स कराएंगे, जो कि 10 फरवरी से आपका कोर्स स्टार्ट हो रहा है, है ना। इसको आप ज्वाइन कर लेंगे 10 फरवरी से। इसमें ये सारी यूनिट्स का फैकल्टी का नेम लिखा, कौन सी यूनिट्स पढ़ा रहा हूं मैं आपको, यहाँ पर ये पढ़ा रहा हूँ, ये यूनिट्स पढ़ा रहा हूँ मैं आपको, ठीक है, जैसा मैंने आपको अभी एक्सप्लेन किया था। ये क्लास का टाइमिंग है, ऑलरेडी सब कुछ स्ट्रक्चर है। 3.5 महीने में सिलेबस खत्म हो जाएगा, ताकि आप रिवाइज कर पाए, प्रैक्टिस कर पाए, मॉक टेस्ट लगा पाए, आप अपनी प्रिपरेशन को स्ट्रॉन्ग कर पाए, क्योंकि यही वो फैक्टर है जो आपको JRF दिलाएगा। तो इस फैक्टर का सिलेबस अगर जल्दी पूरा होगा तो आप रिवीजन और प्रैक्टिस जल्दी कर पाएंगे और ज्यादा कर पाएंगे। ये सब्जेक्ट्स हैं Unacademy में। अगर आप Paper 1 plus Paper 2 में जोड़ना चाहते हैं तो हमारे पास 19 सब्जेक्ट्स हैं और ये सब्जेक्ट की पूरी लिस्ट है, आप इसको देख सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। फिर क्या कर सकते हैं, ये एक फीचर है जिसके थ्रू आप मैथ्स रीजनिंग में कोई भी डाउट आ रहा है डीआई में तो आप हमसे बात कर सकते हैं, हिंदी में, इंग्लिश में, किसी भी लैंग्वेज में आप बात कर सकते हैं, ठीक है। डाउट सेशंस होते हैं, ये सारी पीडीएफ को आपको झंझट नहीं है कि पीडीएफ को मुझे रखना पड़ेगा, पीडीएफ ऑलरेडी क्लास में रहेगी और किसी भी क्लास की पीडीएफ आप कभी भी डाउनलोड कर सकते हैं, रिटर्न पीडीएफ और विदाउट रिटर्न पीडीएफ किसी भी टाइम डाउनलोड कर सकते हैं, there is no need to download it, ठीक है। ये क्वेश्चंस रहेंगे। This is most important बात। आज अगर आप इसको एनरोल करते हैं आज और कल के अंदर, तो Unacademy आपको 12 मंथ के सब्सक्रिप्शन, 6 मंथ के और 24 मंथ के सब्सक्रिप्शन में 50% का डिस्काउंट ऑफर कर रहा है। 50% के डिस्काउंट को आप यूज कर सकते हैं, राइट। तो ये कॉस्ट है, इसके थ्रू आप अपने Paper 1 का स्कोर नब्बे, पिंच, नब्बे, चौरानवे, छियानवे, अट्ठानवे, हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड भी कर सकते हैं, क्योंकि 4 फैकल्टीज मिलकर Paper 1 को सिलेबस कवर करेंगी। अब सोचिए तभी सिलेबस जल्दी पूरा हो पाएगा। एक्सपर्टीज 4 फैकल्टीज के वो आपको पढ़ाएंगे, तो 4 लोग अगर आपको पढ़ा रहे हैं 10 यूनिट्स को मिलकर, तो आपका डेफिनेटली स्कोर अच्छा होगा। इस ऑफर को आप यूज करके अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट कर सकते हैं। क्या कोड यूज करेंगे अगर आपको ये अपॉर्चुनिटी, ये ऑफर यूज करना है, तो मेरा नाम है रजत और अपना सपना यानी कि JRF जिसकी बातचीत चल रही थी वो लगाकर कोड को इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने इस कोर्स का हिस्सा बन सकते हैं। मेरी क्लास जो है रीजनिंग की स्टार्ट हो रही, मैं पूरा सिलेबस यहाँ पर यानी कि जितनी यूनिट्स मेरी है मैं पूरी कवर करूंगा और सारी फैकल्टीज Paper 1 की मिलकर आपके सिलेबस को पूरा कर देंगी। एकमात्र सपना रखिएगा अपनी जिंदगी में JRF का, और जून 2024, दिसंबर 2024 जो भी टारगेट कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ JRF को टारगेट करिएगा, जिसके लिए आपको 200 नंबर लाने ही लाने हैं, 100 क्वेश्चन ठीक करने ही करने हैं। अगर आप 60 से 70 क्वेश्चन Paper 2 में करते हैं तो Paper 1 में आपको 30 से 40 क्वेश्चन ठीक करने पड़ेंगे। इसके लिए आपको स्ट्रक्चर कोर्स, एक बेहतरीन क्लासेस की जरूरत है, बेहतरीन प्रैक्टिस की जरूरत है, बेहतरीन मॉक टेस्ट की जरूरत है, वो सब कुछ इसके अंदर live plus recorder plus test already available है। Thank you so much. उम्मीद करता हूं ये मेरा सेशन समझ में आया होगा।
आप समझ पाएंगे Paper 1 की कितनी इंपॉर्टेंस है, कैसे एग्जामिनेशन को क्रैक कर सकते हैं, Paper 1 के दम पर कैसे JRF निकाला जा सकता है, जो कि मेरे, मैंने अपने कई सारे स्टूडेंट को दिसंबर 2023 में 70 से ज़्यादा स्टूडेंट को, 73 से ज़्यादा स्टूडेंट को JRF क्वालिफाई कराया। तो ये मेरा जो एक्सपीरियंस है वो आपको हेल्प करेगा और आपके आपको सपनों तक पहुंचाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और अपने पेड बैच में मिलते हैं। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Thank you so much.